नमस्कार जैहिन स्वाकत है आपका एक बेरफिट सेब की चेनल फार्मेसी पॉइंट में तो आपने पिछले एक से दो दिनों में कुछ इस तरह का एक इमेज देखा हुआ इसमें लिखा गया है कि भारत का राजपत्र दा गैजटी ऑफ इंडिया फार्मेसी काउंसिल ऑफ इ यह नोटिस रियल है या फिर फेक है तो देखिए यह पहले बार देखने में ही यह नोटिस हमें आप पर फेक देखती है और इसको मैं आपको प्रूब भी करके दिखाने वाला हूँ कि यह नोटिस फेक क्यों है देखिए इसमें बहुत सारे जो श्टेट है वहाँ पे डि एक्जेट एक्जामिनेशन है वो नवंबर दिसंबर महीने में हो सकता है जब आपके रिजल्ट को डिकलियर कर दिया जाएगा अब देखके हम इसके बाद ओफिसेल वेबसाइट पर जलते हैं और वहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर रियल्टी क्या है तो हम यहाँ पर ओ देख सकते हैं e-gazity.nic.in तो यहाँ पर जो भी भारत का राजपतर को पब्लिस किया जाता है उसकी यहाँ पर डिजिटल कॉपी देखने को यहाँ पर मिलती है तो हम यहाँ पर नीचे चलते हैं और हम इस वेबसाइट को देख लेते हैं तो यहाँ से यह वेबसाइट ओप हम रिफ्रेस करते हैं तो यहाँ पर इस तरह का कोई भी नोटिफिकेसर नहीं अब देखी यहाँ पर दिया गया है अब हम आपको यहाँ पर दिखा देते हैं कि इस तरह की कोई भी नोटिस 24 माई को यहाँ पर रिलीज नहीं की गई है आप यहाँ पर सारे ओप इंडिया के वैब्साइट पर भी जाप जाके इसको चेक कर सकते देखी हैं मैं आपको यहाँ पर 24 मही से दिखाते हूँ आप यहाँ पर 24 मही से इस तरह के कोई भी नोटिस यहाँ पर फार्मेसी काउनसल आप इंडिया या फिर नहीं मिल नहीं नहीं है इसलिए जो यह ये बिल्कुल फेक है आपको इस पर यकीन नहीं करना है तो diplomine pharmacy final year के exam हो जाएंगे उसका result आ जाएगा उसके बाद pharmacy council of India जो है वो exit examination करवाएगी इससे पहले आपके exit examination नहीं होगे exit examination में वही student participate कर सकेंगे जिन्होंने बिना बैक लगे बिना बैक यानि की supplementary लगे अपना diplomine pharmacy exam को पास किया हुआ है तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लिए आप इस वीडियो को लाइक करें साथ में जो भी आपके friends हैं उनके साथ इस वीडियो को जरूर से सेर कर दें जि आपका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जैहिंद।